हेलो गैस, कैसे है आप लोग? सुआगत है आफ लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताओंगा गाइस कि Redmi A3 फोन में आप लोग कैसे लगा सकते हो अगर आपके पास एक Redmi A3 फोन है और इस फोन में जो हैं आपको लग को लगाना है आपके स्क्रीन में कोई भी लग वगभर्हा नहीं है तो यहाँ पर यो है जब भी आप लूग अपने फोन को स्वाइब कर रहे हो तो आपको जो लग है वो खुल जा रहा है लेकिन अगर आपको जो लग को लगाना है पेटर्न लग पीन लोग या पासपोर्ट कुछ भी लोग अपने फोन में लगा सकते हो तो कैसे आप लोग अपने फोन में जो स्क्रीन लोग को लगा सकते हो गाईस तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को इसलिए वीडियो को last तक देखिए और अगर वीडियो पसाना आए वीडियो को like कर दीजिए और चैनल को भी subscribe जरूर से कर लिजिए तो चलिए गए इस वीडियो को start करते हैं लोग को लगाने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस phone के settings में जाना है settings में जाने के बाद यहाँ पर से थोड़ा सा नीचे scroll down करना है और यहाँ पर आपको एक option मिलेगा passwords and security का तो इस passwords and security के option पे click करेंगे click करती यहाँ पर आपको screen lock का option मिलेगा तो आपको जो है इस screen lock पे click करेंगे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके phone में यह बला pattern वगरे नहीं आएगा सीधा यह option आएगा guys क्यूंकि मेरे phone में पहले से lock लगा हुआ है तो इसलिए जो है मेरे phone में यह आगया है तो यहाँ पर से बहुत सारे option मिलेगे pattern, pin, password और फीन आप लगाना है मानलिजे, pin लग लगाना है तो pin पे click करेंगे click करने बाद got it का option आएगा, थोरा सा wait करेंगे तो यह option वीजेवल होगा तो इस पे click करेंगे, click करने के बाद जो भी pin आप लोग रखना चाथे हो इस pin को डालेंगे डालने के बाद continue पे click करेंगे और same EC pin को और एक बाद डाल देंगे डालने के बाद okay पे click कर देंगे ऐसा करती है आपका जो screen lock हैगा इस वो set हो जाएगा तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Redmi A3 phone में आप लोग lock लगा सकते हो तो कैसा लगागा इस आप लोगों कोई वीडियो अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजे और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लिजे मिलते हैं कर लेक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाई